तो भाई सभी को इंतज़ार होगा एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल का, एग्ज़ाम फॉर्म कब निकलेंगे, एग्ज़ाम कब होंगे, तो ये सारे बातों का सबको इंतज़ार होगा। तो हालिया एक मीटिंग हुई है यूनिवर्सिटी में और उनमें इन्हीं बातों पे काफ़ी पे चर्चा की गई है और उसकी थोड़ी बहुत अपडेट्स अपने पास आई हैं। तो मैं आपको सबसे पहले वीडियो चालू करने से बता दूं कि ये भाई टेंटेटिव अपडेट है, अपना ऑफिशियल नोटिस की इंतज़ार करनी है कंफर्मेशन के लिए। और भाई इनके डिसीज़न पलटते कुछ पता नहीं लगता, तो जो करंटली डिसीज़न है, जो बात चल रही है, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि भाई एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल और एग्ज़ाम फॉर्म ये भाई अगले हफ्ते के वीकेंड तक आने की उम्मीद है कि रिलीज आ जाएगा एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल। और मैं आपको बता देता हूँ कि एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल में होता क्या-क्या है यहाँ पर। तो देखो भाई, जो एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल होता है ना, उसमें होता है कि भाई एग्ज़ाम कब से कराए जा सकते हैं, उसमें डेट होता है। जैसे मान लो 20 जनवरी से कराए जा सकते हैं और एग्ज़ामिनेशन फॉर्म इस दिन से शुरू होंगे, जैसे 28 दिसंबर से शुरू होंगे और 28 दिसंबर से 5 जनवरी तक भर सकते हैं। और उसके बाद फिर लेट फ़ीस के साथ आ जाएगा भाई 5 से 10 तारीख तक 500 रुपये लेट फ़ीस और फिर 10 से 15 तारीख तक हज़ार रुपये लेट फ़ीस। तो ये सारा होता है जिसे एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल बोलते हैं। एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल बहुत ज़रूरी होता है, जिससे पता लग जाता है भाई पेपर कब होंगे। भाई हालिया एमडीयू ने प्रोस्पेक्टस में डाला था, भाई प्रोस्पेक्टस बना था जुलाई में और उसमें डाला था भाई जनवरी में पेपर होंगे ओड सेमेस्टर के। और जुलाई के बाद भाई बहुत कुछ बदल चुका है। और करंटली जो एग्ज़ामिनेशन कब कराने की बात है तो वो चल रहा है कि ReAppear के एग्ज़ाम्स पहले कराए जाएंगे, ReAppear के एग्ज़ाम्स, और ReAppear के एग्ज़ाम्स जनवरी 20 के अराउंड कराने की बात आई है भाई। तो जितने ReAppear वाले भाई बंधु हैं अपनी तैयारी शुरू कर दो भाई, जनवरी 20 के अराउंड आपके पेपर शुरू हो सकते हैं। और रेगुलर के इसके ख़त्म होते रेगुलर के कराने की बात आई है। अगर रेगुलर के साथ करा देते हैं वो तो भाई अब तक तो नहीं है साथ कराने की, बाद में कराने की बात है। पहले ReAppear की बात चल रही है, ReAppear के कराने की जनवरी के मिड के बाद, तो जिसे दूसरा पखवाड़ा बोलते हैं। तो एग्ज़ामिनेशन फॉर्म तो आज भाई 18 या 19 तारीख है, आज 18 तारीख है, तो आप अब से नेक्स्ट वीक लगा के चलो, तो नेक्स्ट वीक के वीकेंड पे, वीकेंड मतलब जो संडे होता है वहाँ पे, तो तब तक 28-29 तारीख तक हो जाएगी, तब 29, तो भाई तब तक एग्ज़ामिनेशन फॉर्म, एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल ये रिलीज़ कर दिया जाएगा। एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल की हाँ भाई ReAppear के फॉर्म कब से भरे जाएंगे, वो 30 से भरे जाएंगे, वो 1 से भरे जाएंगे, ये सब चीज़ें आ जाएंगी। पहले बात भाई मैं आप लोगों को बता दूं कि मैंने बाल आप सबको कहा था कि भाई 20 से 22 दिसंबर के आसपास ReAppear के फॉर्म का शेड्यूल आ जाएगा। लेकिन भाई दिक्कत क्या है कि जब तक एडमिशन की प्रोसेस से नहीं हो जाती उसके चलते ये ये शेड्यूल लेट हो जाता है। तो भाई पहले 26 नवंबर को पहली मेरिट लिस्ट लगनी थी, वहाँ से कैंसिल हो गया। फिर 5 दिसंबर को लगनी थी, फिर वहाँ से कैंसिल हो गया। और अब जब फाइनल हो चुका है कि 11 दिसंबर को लिस्ट लग चुकी है, 16 को दूसरी लिस्ट लग चुकी है और बच्चों के एडमिशन कैंपस के हो चुके हैं और कॉलेजों के भी 17 को लिस्ट लग चुकी है और कॉलेजों के भी एडमिशन हो रहे हैं। तो भाई अब एग्ज़ामिनेशन शेड्यूल आपको 28 के अराउंड मिल जाएगा एमडीयू की वेबसाइट पर। और अपने अपना ReAppear form मुझे पूरी उम्मीद है ऑनलाइन ज़रूर होएगा अब की बार। ऑनलाइन फॉर्म भर देना अपना अपना ReAppear form, जैसे ही निकलेगा आप लोगों को अपडेट कर दूंगा जितने भी ReAppear वाले हैं। और भाई एक वीडियो बना बनाएंगे कि भाई जिनका ओल्ड सेम का या फाइनल सेम में ReAppear है उनके ReAppear form ये निकलेंगे। और ये ओल्ड वाले बच्चे जिनका भाई जनवरी के आखिरी में पेपर होना है, जनवरी 20 के आसपास, इन बच्चों का साल कैसे ख़राब होने से बच सकता है, वो भाई बड़ी थोड़ा रिस्क वाला काम है। लेकिन वो मैं आप लोगों को दो दिन में एक वीडियो लेके आऊँगा और उसमें बता भी दूंगा, जो भी जहाँ से भी मैंने डिटेल्स निकाली हैं प्रोस्पेक्टस में से ही निकाली हैं और वहाँ से ही आप लोगों को समझा दूंगा। तो वो लोग साल कैसे बचा सकते हैं। और साल भाई सिर्फ और सिर्फ डीडीई में बच सकता है, वो भी थोड़ी इनकी जो ग्लिच बोलते हैं जिसे, उसकी वजह से। और ये ग्लिच मैं आप लोगों को हल्का सा बता ही देता हूँ कि भाई डीडीई में क्या होता है कि साथ ही साथ एडमिशन हो जाता है और साथ ही साथ एडमिशन होने के बाद आपके लिए वो कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह बाद में मंगाते हैं। तो बाद में मंगाते हैं भाई, अगर आप उस टाइम सबमिट नहीं करते तो भाई और लेट सबमिट करते हो तो भाई एक हज़ार रुपये लेट फ़ीस होती है। और मान लो आप, और ये भाई एक हज़ार रुपये लेट फ़ीस तक पेपर की स्टार्टिंग डेट मान लो 24 अप्रैल का पेपर है तो 14 अप्रैल तक सबमिट कर सकते हैं, 14 अप्रैल के बाद वाला बिल्कुल रिजेक्ट माना जाएगा, तो भाई तब सबमिट कर सकते हैं। और इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, किसी को कोई फेक डॉक्यूमेंट नहीं लगाना है और ना कोई फेक चीज़ लिखनी है, स्टेटमेंट वगैरह डिक्लेरेशन फेक करनी है, तो फेक से बचना है। और हमने क्या करना है कि भाई एडमिशन फॉर्म भरेंगे और उसमें डॉक्यूमेंट अटैच गलत कर देंगे, और जिस या, या भाई अपना पाँचवें सेमेस्टर जिसमें पास हो वो वाला लगा देना, पाँचवें छठे सेमेस्टर जो सा भी पास हो वो लगा देना। और भाई एम ए, एम कॉम और एम एस सी में इसमें एडमिशन होंगे। इसकी भाई मैं पूरी बाकायदा से डिटेल्ड वीडियो ले आऊँगा। सेमेस्टर मोड लागू है अब डिस्टेंस में, अप्रैल में सेमेस्टर मोड के पेपर होने की उम्मीद है भाई, क्योंकि नया सेशन लेट शुरू हो रहा है तो सेमेस्टर मोड डिस्टेंस वालों का अप्रैल में पेपर होंगे। और भाई जनवरी में पेपर होते हैं, फरवरी के शुरू में होते हैं, तो भाई मार्च में आप लोगों के रिजल्ट आ जाएंगे। और फिर भाई जो जो बालक फॉर्म भरेंगे ऐसे, वो अपना एक हज़ार रुपये लेट फ़ीस के साथ अपना साल बचा सकेंगे डिस्टेंस में एडमिशन लेके। और जो भाई रिस्क ना लेना चाहे तो वो भाई छः महीने के बाद दोबारा से डिस्टेंस के एडमिशन खुलेंगे, वो वहाँ पर देख सकता है। और आई बात रेगुलर की, तो रेगुलर भाई काटे से भी नहीं, जब तक आप पास नहीं हो जाते हो तब तक कहीं भी रेगुलर में एडमिशन नहीं मिल सकता, क्योंकि वो साथ ही साथ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाती है ऑनलाइन ही, और डीडीई में साथ के साथ नहीं होती, प्रोविजनल एडमिशन मिल जाता है और बाद में जाकर जमा करा देते हैं। ये सारी जानकारी भाई शायद ही आप लोगों को कोई बता पाए, और आप लोगों के करियर और आप लोगों के दोस्तों को बताने के लिए भी बहुत ज़्यादा है। और ये मैं एक डिटेल्ड वीडियो लाऊंगा जिसमें से वो चीज़ मैं मैंने कहाँ से पढ़ी है, मैंने कहाँ से ये सारी चीज़ें इकट्ठी करी हैं, वो मैं आप लोगों को बताऊँगा। ये एमडीयू के डीडीई के प्रोस्पेक्टस की ही निकाली हुई चीज़ है और ये बहुत से बच्चे करते आए हैं और करते भी हैं, लेकिन ज़्यादा स्टूडेंट्स को ज्ञान नहीं है, मैंने आप लोगों को बताया है। Thanks a lot everyone for your love and support. और चैनल को शेयर कर देना भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना हर नई वीडियो की। ये अगली नई वीडियो बहुत ख़ास होएगी भाई, एग्ज़ामिनेशन आपका एक साल बचा सकती है वो वाली वीडियो। मैं आप लोगों को थोड़े प्रूफ दे दूंगा, थोड़ा रिस्की सा है अभी, लेकिन भाई जो है मैं आप लोगों को विद प्रूफ दिखा दूंगा। मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं है कि मैं ऐसे ही हवा में तीर मार के आप लोगों को बता दूं। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ प्रोस्पेक्टस में से निकाले हुए नोट्स उसमें दिखा दूंगा। Thanks a lot everyone.